Hello friends, welcome to our YouTube channel Insta Reviews. तो आज बात करने वाले हैं mirzapur season 3 के review के बारे में। mirzapur season 3 जो कि Amazon Prime Video पर रिलीज किया गया है। 4 साल के लंबे इंतजार के बाद भाई हमें सीजन 2 के बाद इसका season 3 देखने को मिला है। लेकिन क्या ये वर्दी वॉचिंग था? क्योंकि इसके 10 एपिसोड थे और ऑलमोस्ट एक एक घंटे के आसपास का एपिसोड था, यानी कि आपको 9.5 से 10 घंटे खर्च करने पड़ेंगे इस वेब सीरीज को देखने के लिए। तो भाई क्या ये टाइम वर्दी है, डिटेल में बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर कोई भी इस चैनल पर नया आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। आइए फ्रेंड्स डिटेल में बात करते हैं। तो भाई आगे बढ़ने से पहले इस वेब सीरीज को रेटिंग्स देना चाहूंगा। रेटिंग्स दूंगा भाई 5 में से 3.5 स्टार्स रेटिंग। आइए स्टोरी टाइमलाइन की ओर बढ़ते हैं। स्टोरी टाइमलाइन शुरू होता है यार, यहाँ पर हमें सीजन 2 की एंडिंग हुई थी, वहीं से आगे हमें season 3 देखने को मिलता है। यानी कि हमें दिखाया जाता है पहले तो रिकैप सीजन 1 और 2 का, उसके बाद हम देखते हैं मुन्ना भैया जिसका भाई अंतिम संस्कार कर दिया जाता है माधुरी यादव के द्वारा। माधुरी यादव जो कि भाई सीएम की कुर्सी पर बैठ चुकी है और भय मुक्त प्रदेश करना चाहती है, लेकिन क्या वो ऐसा कर पाएगी? क्योंकि भाई उसके अपने पति को मार दिया गया है, तो क्या वो भय मुक्त देश कर पाएगी? ऐसा मुझे नहीं लगता, क्योंकि भाई वो खुद ही बाहुबलियों का साथ दे रही है, जैसे कि शरद के साथ वो मिली हुई है और शरद तो खुद भाई डॉन है और वो भी mirzapur की गद्दी पर बैठना चाहता है। तो भाई इस बार शरद और गुड्डू पंडित के बीच की जंग देखने को मिलने वाली है। गुड्डू पंडित जो कि mirzapur की गद्दी पर बैठ चुका है अनजाने अनजाने में ही सही, क्योंकि भाई उसने कालीन भैया को मार दिया है, मुन्ना भैया को मार दिया है और अब mirzapur पर वही राज कर रहा है और अभी उनका बिजनेस भी वही चला रहा है। लेकिन यार इस गद्दी पर दावेदार बहुत ज्यादा है, जैसे कि शरद शुक्ला जो कि जौनपुर में अभी राज करता है, लेकिन mirzapur की गद्दी पर राज करना चाहता है, जो उसकी पुश्तैनी भाई गद्दी है, उसके पिता को भी भाई गुड्डू पंडित ने ही मारा था। लेकिन क्या वो इस गद्दी पर राज कर पाएगा? इन दोनों के बीच की जंग हमें इस वेब सीरीज में देखने को मिलने वाली है। लेकिन क्या इन दोनों के बीच में कोई और तीसरा तो नहीं है, या कोई लेडी तो नहीं आकर घुस जाएगी भाई इस वेब सीरीज में जो कि mirzapur की गद्दी पर अपना राज जमाना चाहती है? तो भाई इस सब को देखने के लिए, इस ट्विस्ट एंड टर्न्स को देखने के लिए आपको ये पूरी वेब सीरीज देखनी पड़ेगी। लेकिन इतना फॉर श्योर कहूंगा भाई इस वेब सीरीज की राइटिंग्स बहुत ही बढ़िया लिखी गई है, जिसने भी लिखी है। क्या क्या भाई ट्विस्ट एंड टर्न्स दिखाए गए हैं। एक एपिसोड के बाद ऐसा ट्विस्ट एंड टर्न्स ले आया जाता था जिसकी भाई उम्मीद ही नहीं होती थी। तो भाई ऐसे ऐसे बंदों को मार दिया जाता है जिसकी उम्मीद नहीं थी कि इसे मार दिया गया, इसका तो करेक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट था। तो भाई ये मेरे लिए सबसे सरप्राइजिंग था, क्योंकि ऐसे ऐसे करेक्टर्स को मारा गया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट करेक्टर थे भाई मुझे लगता है इस वेब सीरीज के। लेकिन यार सीरीज के मेकर्स को कुछ और ही मंजूर है और वो कुछ और ही आपको नया दिखाना चाहते हैं, और शायद हो सकता है इसके बदले में कुछ नए कैरेक्टर्स ऐसे इंट्रोड्यूस किए जाएं जो कि भाई आपके दिल पर राज करेंगे। और इसके बाद हमें सिवान में भरत त्यागी, छोटे त्यागी और दद्दा दिखाए जाते हैं। भरत त्यागी और छोटे त्यागी के बीच में आप जानते ही हैं कि सीजन 2 के लास्ट में फाइट हुई थी और उन्होंने दिखाया था कि छोटे त्यागी मर चुका है और भरत त्यागी जिंदा है। लेकिन क्या वाकई में ऐसा हुआ था? अब इसमें भी भाई एक ट्विस्ट एंड टर्न्स है जो कि आपको इस वेब सीरीज में देखने के बाद ही मालूम पड़ेगा।
और इसके बाद हमें भरत त्यागी की वाइफ दिखाई जाती है सलोनी, जो कि भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। अभी season 3 में तो भाई उनका बहुत ही छोटा सा रोल दिखाया गया है, लेकिन सीजन 4 में हो सकता है उनका बहुत ही मेजर रोल होगा गोलू के साथ बदला लेने में। अब गोलू को उसके साथ क्या बदला लेना है तो ये तो आपको देखने के लिए पूरी वेब सीरीज देखनी पड़ेगी। लेकिन इस वेब सीरीज में यार वुमेन एम्पावरमेंट बहुत ही देखने को मिलती है। जैसे कि गोलू भी इस बार हमें दिखाया गया mirzapur की गद्दी पर राज करना चाहती है भाई गुड्डू पंडित की तरह। और इसके बाद माधुरी यादव जो कि भय मुक्त प्रदेश करना चाहती है, लेकिन अंदर ही अंदर से शायद वो भी चाहती है कि mirzapur की गद्दी उसे मिल जाए। और इसके बाद बीना त्रिपाठी को भाई कैसे भूल सकते हैं, जो कि कालीन भैया की वाइफ दिखाई गई है और कभी इधर तो कभी उधर। और भाई उसका एक छोटा सा बच्चा दिखाया गया है जिसे वो बहुत ही संभाल के रखती है और उसे लगता है कि कोई उसे मार ना दे, क्योंकि भाई बड़े होकर वो उसे mirzapur की गद्दी पर बैठाना चाहती है। तो भाई बहुत ही ज्यादा दावेदार है यहाँ पर mirzapur की गद्दी के। तो mirzapur mirzapur हो रही है और वायलेंस ऐसा दिखाया गया है जो कि आपने पहले शायद कभी देखा ही ना हो। ऐसे सीन्स दिखाए गए हैं जो कि भाई आपके दिमाग में घुस जाएंगे। मैंने भाई गुड्डू पंडित को, रॉबिन को जो मारते हुए देखा है वो सीन अभी भी आंखों से नहीं जा रहा, ऐसा सीन दिखाया गया है। ऐसा वायलेंस देखने को मिलेगा जो कि भाई आप शायद ही एक्सपेक्ट करेंगे, लेकिन सीजन 1 और 2 से बहुत ही ऊपर चला गया है वायलेंस का लेवल। बस एक शिकायत रही है यार, इसका स्क्रीन प्ले बहुत ही कमजोर नजर आया और जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो होता नहीं था। और भाई हम इससे ज्यादा शायद मुझे लगता है वायलेंस की एक्सपेक्टेशंस कर रहे थे और मुझे लगता है हम देख रहे थे कि गुड्डू पंडित mirzapur की गद्दी पर बैठ जाए, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिले और स्क्रीन प्ले थोड़ा सा कमजोर नजर आया, जिसके वजह से भाई वेब सीरीज थोड़ी सी डाउन गई। लेकिन यार इसके बावजूद भी मोस्ट वॉच वेब सीरीज बन चुकी है Amazon Prime Video की। तो भाई इससे आप हिसाब लगा सकते हैं कि mirzapur का क्रेज कितना है। और इसके बाद यार अगर इस वेब सीरीज के क्लाइमैक्स की बात करूं तो क्लाइमैक्स बहुत ही धमाकेदार देखने को मिलेगा। भाई मैं आपको भी रिवील नहीं करना चाहता, स्पॉइलर फ्री review दूंगा, लेकिन आपको इतना जरूर बोलूंगा लास्ट के 15-20 मिनट जो वेब सीरीज की है वो आप मिस मत करिएगा। ऐसा ग्रैंड फिनाले देखने को मिलेगा कि भाई सब कुछ तख्ता पलट हो जाएगा और कोई तीसरा ही भाई शरद शुक्ला और गुड्डू पंडित के बीच आ जाएगा mirzapur की गद्दी पर राज करने के लिए। तो भाई ये देखने के लिए आपको ये पूरी वेब सीरीज देखनी पड़ेगी जो कि 9.5 से 10 घंटे की वेब सीरीज है। और आप भाई लास्ट में पोस्ट क्रेडिट सीन देखना मत भूलिएगा, ऐसा पोस्ट क्रेडिट सीन जो कि भाई जान डाल देगा सीजन 4 के लिए। तो भाई ओवरऑल मेरे लिए वेब सीरीज एवरेज थी, इसीलिए इस वेब सीरीज को रेटिंग्स दी है 5 में से 3.5 स्टार्स रेटिंग। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये वेब सीरीज कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।